नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
JSSC CGL परीक्षा 28 जनवरी और 4 फरवरी को ही होगी। जेएसएससी सचिवालय सहायक सीजीएल की परीक्षा 28 जनवरी और 4 फरवरी को होगी। यह परीक्षा झारखंड के विभिन्न जिलों में होगी। इसके लिए जेएसएससी ने पत्र जारी किया है। परीक्षा तीन पालियों में होगी। इसके लिए जेएसएससी कार्यालय में शुक्रवार को सभी जिलों के नोडल पदाधिकारियों की बैठक बुलाई गई है। इससे पहले परीक्षा वर्ष 2023 में 16 और 17 दिसंबर को यह परीक्षा होनी थी, लेकिन किसी कारण से जेएसएससी ने परीक्षा स्थगित कर दी थी। जानकारी के अनुसार परीक्षा के लिए जल्द एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। बता दें, परीक्षा को लेकर जेएसएससी को कई जिलों ने सीट मैट्रिक्स दे दिया है। वहीं जिन जिलों ने सीट मैट्रिक्स नहीं दिया है उनमें लातेहार, रामगढ़, पश्चिमी सिंहभूम, गुमला, हजारीबाग, सिमडेगा, गिरिडीह, गोड्डा, लोहरदगा, देवघर एवं सरायकेला खरसावां शामिल हैं। उन्हें सीट मैट्रिक्स जल्द देने को कहा गया है। शुक्रवार की बैठक में बाकी चीजों को तय कर लिया जाएगा और परीक्षा 28 जनवरी और 4 फरवरी को परीक्षा ली जाएगी। इससे पहले 16 और 17 दिसंबर 2023 को परीक्षा होनी थी, लेकिन अपरिहार्य कारणों से परीक्षा स्थगित कर दी गई है। बता दें कि इस परीक्षा में कुल लगभग छह लाख पचास हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। सरना धर्म कोड के लिए जोरदार आंदोलन की जरूरत। सरना धर्म समन्वय समिति के द्वारा सरना कोड को लेकर खूंटी में 7 जनवरी को महारैली निकाली जाएगी। इस आशय से संबंधित जारी प्रेस विज्ञप्ति में कहा गया है कि महारैली की तैयारी जोरों पर चल रही है। इसके लिए जिला व प्रखंड स्तर पर पर्यवेक्षक नियुक्त किए गए हैं। कोर कमेटी तैयार कर ली गई है। सोमा मुंडा ने कहा है कि सरना धर्म कोड भारत के लाखों प्रकृति पूजकों के अस्तित्व एवं अस्मिता है। उन्हें उनकी धार्मिक आज़ादी से वंचित करना क्रूर मजाक है। सरना धर्मावलंबी की संख्या 50 लाख से अधिक होने के बावजूद धर्म कोड नहीं दिया जा रहा। इस कारण सरना धर्म कोड के लिए जोरदार आंदोलन करने की जरूरत है। दुर्गावती ओडिया ने कहा है कि सरना धर्म कोड महारैली में खूंटी के अलावा रांची, सिमडेगा, गुमला, लोहरदगा, पूर्वी सिंहभूम एवं पश्चिमी सिंहभूम के सरना धर्मावलंबी शामिल होंगे। पीडीएस डीलरों को बड़ा झटका, विभाग खुद बंटवाएगा राशन। राष्ट्रव्यापी अनिश्चितकालीन हड़ताल पर गए पीडीएस डीलरों को सरकार ने झटका दिया है। लाभुकों को किसी तरह की समस्या नहीं हो, इसके लिए सरकार अब खुद से राशन वितरण कराने की तैयारी कर रही है। इस संबंध में खाद्य आपूर्ति व उपभोक्ता मामले के विशेष कार्य पदाधिकारी ने सभी डीएसओ को पत्र जारी कर निर्देश दिया है। इसमें कहा है कि डीलर 1 जनवरी से राष्ट्रव्यापी हड़ताल पर हैं। इसके कारण लाभुकों को खाद्य एवं अन्य वस्तु सप्लाई में रुकावट होने की प्रबल संभावना है। ऐसे में लाभुकों को अनाज ससमय मिले, इसके लिए सभी जिले में डीलरों से ई पोस्ट मशीन, भार मापक यंत्र व अवशेष अनाज को जमा कर निकाय व पंचायत स्तर पर अपने व्यवस्था के तहत अनाज वितरण कराने का निर्देश दिया है। साथ ही वितरण के लिए की गई तैयारी के बारे में पूरी रिपोर्ट विभाग को उपलब्ध कराने के कहा गया है।
धान खरीदारी के पंद्रह दिनों में किसानों को दी जाएगी राशि। साहेबगंज समाहरणालय सभागार में गुरुवार को डीसी रामनिवास यादव की अध्यक्षता के एम एस दो हज़ार तेईस चौबीस अंतर्गत धान अधिप्राप्ति की प्रगति के लिए बैठक आयोजित की। इस दौरान विभिन्न प्रखंडों के एटीएम, बीटीएम, बीएलडब्ल्यू व जनसेवक, लैप्स सचिव तथा अध्यक्ष उपस्थित थे। किसानों का रजिस्ट्रेशन कराने का निर्देश दिया गया। इस दौरान बताया गया कि 28 दिसंबर से ज़िले में धान अधिप्राप्ति की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। दो लाख क्विंटल धान अधिप्राप्ति का लक्ष्य है। धनबाद से शुरू होगी राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा। कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष व सांसद राहुल गांधी भारत न्याय यात्रा के क्रम में Jharkhand आएँगे। राज्य में उनकी यात्रा धनबाद से शुरू होगी। वह Jharkhand में 804 किलोमीटर की यात्रा करेंगे। इस दौरान श्री गांधी तेरह जिलों से गुजरेंगे। राहुल गांधी 14 जनवरी से न्याय यात्रा की शुरुआत मणिपुर से कर रहे हैं। दूसरे चरण की पदयात्रा का नाम भारत जोड़ो न्याय यात्रा होगा। राहुल गांधी की यात्रा का रूट चार्ट जारी कर दिया गया है। हालाँकि अभी तक Jharkhand में उनके कार्यक्रम की तिथि की घोषणा नहीं हुई है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की अध्यक्षता में गुरुवार को पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव, प्रभारी, प्रदेश अध्यक्षों व विधायक दल के नेताओं की बैठक हुई। सीबीएसई ने जारी किया tenth twelfth board exam revise time table. केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई की ओर से कक्षा दसवीं एवं कक्षा बारहवीं डेट शीट पहले ही जारी की जा चुकी थी, जिसमें अब संशोधन किया गया है। कुछ पेपर्स में बदलाव के साथ ही सीबीएसई ने रिवाइज डेट शीट भी जारी कर दी है। जो भी उम्मीदवार सीबीएसई बोर्ड से क्लास 10, 12 एग्जाम में भाग लेने जा रहे हैं, वे ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर CBSE tenth twelfth revise date sheet 2024 download कर सकते हैं। निकाय चुनाव की सूचना तीन सप्ताह में जारी करने का आदेश। Jharkhand हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को तीन सप्ताह में निकाय चुनाव की सूचना जारी करने का आदेश दिया है। हाई कोर्ट के जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने गुरुवार को यह आदेश दिया। Jharkhand हाई कोर्ट में निकाय चुनाव जल्द कराने की मांग को लेकर याचिका दाखिल की गई थी। याचिका की सुनवाई के बाद अदालत ने राज्य सरकार को ये आदेश दिया और निकाय चुनाव को लेकर दाखिल याचिका निष्पादित कर दी। इस संबंध में निवर्तमान पार्षद रोशनी खलखो और अरुण झा ने हाई कोर्ट में याचिका दाखिल की थी। उनकी ओर से अधिवक्ता विनोद सिंह ने बहस की। निकाय चुनाव कराने को लेकर पार्षद रोशनी खलखो भैंस Jharkhand सरकार मामले में उच्च न्यायालय में दाखिल की गई याचिका पर जस्टिस आनंद सेन की अदालत ने सुनवाई की है। प्रकाश पर्व को लेकर रांची में निकाली जाएगी प्रभात फेरी। प्रकाश पर्व को लेकर गुरु नानक सत्संग सभा द्वारा शुक्रवार 5 जनवरी से रांची में सुबह प्रभात फेरी निकाली जाएगी, जो रोजाना सुबह छह बजे गुरुद्वारा साहब से निकलकर रांची के कृष्णा नगर कॉलोनी की विभिन्न गलियों का भ्रमण कर वापस गुरुद्वारा साहब पहुंचकर विसर्जित होगी, जिसमें श्रद्धालु शब्द गायन कर कॉलोनी की गलियों का भ्रमण करेंगे। इसका समापन तेरह जनवरी को होगा।
बता दें, गुरुद्वारा श्री गुरु नानक सत्संग सभा द्वारा दशमेश पिता श्री गुरु गोविंद सिंह जी के प्रकाश पर्व के दिन 17 जनवरी बुधवार को रात 8 बजे से मध्य रात्रि एक बजकर तीस मिनट तक विशेष दीवान सजाया जाएगा। बिहार सरकार में मंत्री अशोक चौधरी आज Jharkhand दौरे पर। बिहार सरकार के भवन निर्माण मंत्री सह Jharkhand जदयू के प्रभारी डॉक्टर अशोक चौधरी शुक्रवार से दो दिवसीय Jharkhand दौरे पर होंगे। वे दोपहर साढ़े बारह बजे सड़क मार्ग से देवघर होते हुए रांची पहुंचेंगे। 6 जनवरी को वे सोलंकी चौक हटिया स्थित बैंकवेट में आयोजित सक्रिय कार्यकर्ता मंथन शिविर में शामिल होंगे। इस कार्यक्रम में उनके साथ राज्यसभा सांसद सह जदयू के प्रदेश अध्यक्ष श्री खीरू महतो, प्रदेश जदयू के सह प्रभारी और बिहार विधान परिषद के सदस्य विजय कुमार सिंह एवं सह प्रभारी और बेलहर से विधायक मनोज यादव भी शामिल होंगे। कार्यक्रम का मुख्य मकसद 21 जनवरी को बिहार के सीएम नीतीश कुमार के रामगढ़ में आयोजित होने वाली जनसभा को सफल बनाने हेतु चर्चा करना है। 2024 के चुनाव और सीट शेयरिंग पर बोले आलमगीर आलम। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि पार्टी ने इंडिया गठबंधन के साथ चुनाव लड़ने का मन बना लिया है। उन्होंने बतौर कांग्रेस विधायक दल के नेता के रूप में Jharkhand का फीडबैक दे दिया है। आला कमान को सीट बंटवारे पर फैसला करना है। वैसे उन्हें नहीं लगता कि सीट शेयरिंग को लेकर कोई परेशानी होगी। बता दें, Jharkhand में नेतृत्व परिवर्तन के सियासी कयासों पर विराम लगाने के बाद अब कांग्रेस के वरिष्ठ नेता ने स्पष्ट कर दिया है कि वे इंडिया गठबंधन के साथ ही 2024 का चुनाव लड़ेंगे। इसके लिए पार्टी ने मन बना लिया है। Jharkhand के ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि पार्टी ने इंडिया गठबंधन के साथ चुनाव लड़ने का मन बना लिया है। कुएं में गिरा हाथी, रेस्क्यू में जुटी वन विभाग की टीम। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले के नीमडीह थाना क्षेत्र में एक हाथी कुएं में गिर गया, इससे वह जख्मी हो गया। सूचना मिलते ही वन विभाग की टीम मौके पर पहुंची और रेस्क्यू में जुट गई है। जेसीबी के जरिए हाथी को कुएं से निकालने का प्रयास किया जा रहा है। करीब आठ घंटे बाद भी हाथी को कुएं से नहीं निकाला जा सका। जानकारी के अनुसार रेस्क्यू के लिए रांची से टीम बुलाई गई है। सरायकेला खरसावां जिले के नीमडीह थाना क्षेत्र के अंडा गांव में बीती रात हाथी भगाओ दस्ता द्वारा हाथी को भगाया जा रहा था। इसी दौरान एक हाथी कुएं में गिर गया, इससे वह बुरी तरह जख्मी हो गया है। कुएं में गिरे हाथी को निकालने के लिए वन विभाग की टीम गुरुवार की सुबह अंडा गांव पहुंची। दो जेसीबी की मदद से हाथी को कुएं से निकालने का प्रयास किया जा रहा है। कैदियों को अब जेल जाने से पहले कराना होगा कोरोना टेस्ट। कोरोना वायरस के सब वेरिएंट जे एन एक को लेकर धनबाद में सतर्कता बरती जा रही है। मंडल कारा धनबाद में जाने से पहले कैदियों को कोरोना वायरस की जांच कराई जा रही है। जांच में निगेटिव पाए जाने पर ही कैदी को मंडल कारा जाने की अनुमति दी जा रही है।
रैपिड एंटीजन किट से सदर अस्पताल में कोरोना वायरस की जांच शुरू की गई है। कैदी को पकड़े जाने पर मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल लाया जा रहा है। कोरोना जांच के बाद ही जेल भेजा जा रहा है। सदर अस्पताल में इसके लिए जांच के लिए अलग से व्यवस्था की गई है। 16 जनवरी को हड़ताली डीलर संसद का करेंगे घेराव। Fair price shop dealer association प्रखंड कमेटी की बैठक पुराना प्रखंड कार्यालय परिसर में गुरुवार को प्रखंड उपाध्यक्ष चंद्रेश्वर महतो की अध्यक्षता में की गई। बैठक में संगठनात्मक मजबूती तथा आपसी एकता पर बल दिया गया। साथ ही अपनी मांगों को लेकर पहली जनवरी से चल रहे डीलरों की अनिश्चितकालीन हड़ताल की सफलता पर चर्चा करने के अलावा संसद घेराव को सफल बनाने का आह्वान किया गया। वक्ताओं ने कहा है कि हम सभी भी हड़ताल नहीं चाहते, लेकिन सरकार हमारी परेशानियों के निदान पर ध्यान नहीं देती है। परिणाम है कि हम सभी के समक्ष आर्थिक समस्या उत्पन्न हो गई। उन्होंने कहा है कि सरकार की उपेक्षा के कारण सौजन भरण पोषण मुश्किल हो गया था, तब हड़ताल पर उतरना पड़ा है। रांची में कोयला कारोबारी की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या। Jharkhand में अपराधी बेखौफ हो गए हैं। राजधानी रांची में भी बदमाश पुलिस की परवाह किए बिना वारदात को अंजाम देकर फरार हो जा रहे हैं। गुरुवार को रांची में मर्डर के दो मामले सामने आए हैं। स्कॉर्पियो से आए अज्ञात बदमाशों ने कोयला कारोबारी की दिन दहाड़े गोली मारकर हत्या कर दी। वहीं जंगल के इलाके में युवक की लाश मिली है। बता दें, रांची के रातू थाना क्षेत्र के आस्थापुरम में रहने वाले कोयला कारोबारी अभिषेक श्रीवास्तव की अपराधियों ने गुरुवार को दिन में गोली मारकर हत्या कर दी। गोली लगने के बाद परिजन जख्मी अभिषेक को बुट्टी रोड में एक निजी अस्पताल ले गए, जहां जांच के बाद डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। झामुमो के मंत्री विधायक से लेकर कार्यकर्ता तक अलर्ट मोड पर। Jharkhand में उत्पन्न वर्तमान हालात को लेकर झामुमो के मंत्री और विधायक से लेकर तमाम कार्यकर्ता अलर्ट मोड पर हैं। संगठन के साथ साथ सरकार व ईडी के कदम पर नजर बनाए हुए हैं। तीन जनवरी को मुख्यमंत्री ने गठबंधन दलों के तमाम विधायकों के साथ बैठक कर जहां शक्ति का प्रदर्शन किया था, वहीं सभी को वर्तमान परिस्थितियों से अवगत कराते हुए क्षेत्र में जनता के बीच जाकर काम करते रहने का भी निर्देश दिया था। विधायकों को भी अपने अपने क्षेत्र में कार्यकर्ताओं को इससे अवगत कराने का निर्देश दिया और सबको हर परिस्थिति के लिए तैयार रहने की बात कही। बता दें, जिले में यह संदेश पार्टी के सभी कार्यकर्ताओं तक पहुंचा दिया गया है। बीसीसीएल में 80 छात्रों से लाखों की ठगी। बीसीसीएल में अप्रेंटिस कराने के नाम पर आईटीआई पास 80 छात्रों से एक कोल कर्मी द्वारा 20 लाख रुपए ठगी करने का मामला सामने आया है। इस मामले में मुराईडीह कॉलोनी सहित आसपास के दर्जनों ठगी के शिकार छात्रों ने बरोरा पुलिस से आरोपी कोल कर्मी कुंदन कुमार सिंह के खिलाफ सामूहिक हस्ताक्षर युक्त लिखित शिकायत देकर पैसे की वापसी तथा कार्रवाई की मांग की है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। पुलिस को दिए लिखित शिकायत में ठगी के शिकार छात्रों ने कहा है कि बीसीसीएल बरोरा एरिया में जनरल मजदूर पद पर कार्यरत कोलकर्मी कुंदन कुमार सिंह ने मुराईडीह कॉलोनी, खोदोबेली कॉलोनी, बरोरा, जमुआ टाड़ सहित आसपास के आईटीआई पास अस्सी छात्रों से प्रति छात्र पच्चीस हजार रुपये ऑनलाइन और नगद राशि लेकर बीसीसीएल में अप्रेंटिस के लिए ऑफर लेटर दिया है। गणतंत्र दिवस पर दिल्ली में इस बार भी दिखेगी Jharkhand की झांकी। गणतंत्र दिवस 2024 के अवसर पर दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय कार्यक्रम में Jharkhand समेत 16 राज्यों व केंद्र शासित प्रदेशों की झांकियां का चयन हुआ है। गणतंत्र दिवस पर होने वाले राष्ट्रीय कार्यक्रम के लिए Jharkhand ने भी पूरी तैयारी कर ली है। इस वर्ष Jharkhand की झांकी में दुमका में उत्पादित विश्व स्तरीय गुणवत्ता वाले सिल्क के उत्पादन से संबंधित झांकी प्रदर्शित की जाएगी। मालूम हो कि 2023 के दिल्ली गणतंत्र दिवस परेड के अवसर पर देवघर की झांकी प्रदर्शित की गई थी। बता दें कि केंद्र सरकार ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से झांकियों का प्रारूप मांगा था। विभिन्न चरणों की चयन प्रक्रिया के उपरांत केवल 16 राज्यों एवं केंद्र शासित प्रदेशों की झांकी का दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय कार्यक्रम में प्रदर्शन के लिए चयन हुआ है। ईडी ने छापेमारी कर बरामद किए छत्तीस पॉइंट नौ नौ लाख रुपए नकदी। साहेबगंज में 1250 करोड़ के अवैध पत्थर खनन मामले में बुधवार को हुई छापेमारी के फलाफल पर ईडी ने गुरुवार को प्रेस बयान जारी किया। ईडी ने बताया कि उक्त छापेमारी में ईडी ने कुल छत्तीस पॉइंट नौ नौ लाख रुपए नकदी की बरामदगी की। तीस बेनामी खातों की जानकारी मिली, जिसे फ्रीज करा दिया गया है। ईडी को साहेबगंज के उपायुक्त रामनिवास यादव के कैंप कार्यालय से सात पॉइंट दो पाँच लाख रुपए नकदी के अलावा नाइन एम एम के उन्नीस कारतूस, तीन सौ अस्सी एम एम के दो कारतूस व पिस्तौल के पाँच खोखे मिले हैं। इसके अतिरिक्त ईडी ने अन्य सभी ठिकानों से छापेमारी में विभिन्न आपत्तिजनक डिजिटल उपकरण, दस्तावेज रिकॉर्ड भी बरामद किया है। धन्यवाद।